RBL Bank के अंदर जो भी रिकवरी हो रही है और आने वाले फ्यूचर ट्रेड के अंदर हमारा इसके अंदर अप ट्रेंड भी रिकवरी देखने को मिलेगा, वो ही कहाँ तक अप ट्रेंड में रिकवरी होगा, कौन सा अपकमिंग रिकवरी है Rbl Bank के अंदर, वही आज के वीडियो में कैंडल चार्ट एनालिसिस करते हुए बताने वाला हूँ दोस्तों आप सभी को। और एक बात बताने वाला हूँ, Rbl Bank के अंदर जो भी 170 पे, 180 पे, 184 पे जिधर भी बाई करके चल रहे हैं, मैंने सभी को अपने प्रीवियस वीडियो में टारगेट बता दिए हैं। अगर आप एग्जिट हो चुके हैं तो दोस्तों अभी आप फिर से Rbl Bank लिमिटेड के अंदर आप एंट्री लेके चल सकते हैं। आप देख सकते हैं हमारे 184, 190 के टारगेट्स हैं। आप देख सकते हैं 184 लेवल हमारा अचीव हो चुका है Rbl Bank के अंदर, 190 लेवल हमारे Rbl Bank के अंदर अचीव नहीं हुए दोस्तों। उसके बाद स्टॉक में रिवर्सल देखने को मिली, 63 लेवल तक इसके अंदर हमें रिवर्सल देखने को मिली। अगर आप एंट्री लेना चाहते हैं तो फ्रेश एंट्री 170, 165 Rbl Bank जिधर भी रिवर्सल जाता हुआ दिख रहा है एंट्री ले लीजिए। एग्जिट लेवल क्या होंगे आपको आगे चल के वीडियो में बता दूंगा। और अप ट्रेंड में रिकवरी कहां से लेके कहां तक होने वाली है कैंडल चार्ट एनालिसिस करते हुए आप सभी को बता दूंगा दोस्तों। Hello everyone, मैं हूं मोहम्मद सोहेल, आप लोगों के सामने मैं स्टॉक पे बात कर रहा हूं Rbl Bank लिमिटेड। अगर आप पहली बार मेरे यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए। Rbl Bank का कैंडल चार्ट देखते कि आपको समझ में आ जा रहा है कि इसके अंदर जो फर्स्ट ब्रेकआउट हुआ है अप ट्रेंड के अंदर, वही ये बारी बार रिकवरी लेते हुए जा रहा है, पर ये हमारे 140 लेवल और 120 लेवल टच नहीं कर रहा है। और मेरे प्रीवियस वीडियो में यही रिकवरी बताया था आपको कि अगर ये रिवर्सल में रिकवरी लेगा तो 120 लेवल फाइनल रिकवरी लेगा। अगर हम लोग बाइंग कर रहे हैं तो फ्यूचर ट्रेड के लिए बैकअप लगा के ही इसमें एंट्री करेंगे और फ्यूचर प्लान करेंगे। अगर हम लोग Rbl Bank के अंदर एंट्री ले रहे हैं तो डिटेली आप सभी को मैंने बता दिया था दोस्तों। उसके बाद देखिए आप सभी को मैंने जो भी 184 के पास बाई करके चल रहे हैं, 184 के पास ही डबल प्रॉफिट में मैंने एग्जिट दे दिया है स्ट्रैटेजी मेंटेन करते हुए। जो भी मेरा प्रीवियस वीडियो देख के 170 के पास एंट्री करे हैं, 167 के पास भी एंट्री करे हैं, 180 के पास एग्जिट करने के लिए मैंने बता दिया था। आप देख सकते हैं, अगर आप मेरा प्रीवियस वीडियो देखे होंगे तो आप सभी डबल से ट्रिपल प्रॉफिट में ही एग्जिट हो गए होंगे। पर इधर पैनिक सिचुएशन बन रहा है जो 190 में Rbl Bank को लेके चल रहे हैं। तो दोस्तों डिटेल ही आपको बता दूं, Rbl Bank आप सभी को 190 से लेके 210 के टारगेट्स देने वाला है फ्यूचर ट्रेड के अंदर। अगर रिकवरी होगा तो रिकवरी करके देगा, अगर विदाउट रिकवरी दे रहा है तो हमें विदाउट रिकवरी भी देगा, पर इसके लिए हमें शॉर्ट टर्म टारगेट्स लगा के चलने होंगे Rbl Bank के अंदर दोस्तों। और एक बात आपको डिटेली बता दूं, जो इसके अंदर इधर गैप अप ओपनिंग आपको देखने को मिल रही है और इसके बाद मार्केट में किधर भी गैप अप ओपनिंग इधर तक देखने को नहीं मिला। इसके बाद जो हमें इधर गैप अप ओपनिंग देखने को मिल रहा है ये यहीं पे ही पूरा रिकवरी लेते हुए चल रहा है दोस्तों। अगर ये रिवर्सल में रिकवरी लेना स्टार्ट कर दिया तो 140 के बिलो भी जा सकता है स्टॉक। यही हम लोग फ्यूचर रिकवरी लेके चल रहे हैं रिवर्सल में। अगर अप ट्रेंड में भी रिकवरी होगा तो अबव 60 आरएसआई अबव 60 जाते हुए आप सभी को 190 से 210 के लेवल ये तो फुर्सत से दे देगा। पर रिकवरी होगा तो ठहरना ही दोस्तों स्टॉक मार्केट में ट्रेडर कहलाता है। वो कैसे, वो आप लोगों को अभी बता दूं। अगर आप 190 के पास लिए हैं, 170 तक एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन कर रहे हैं तो नेक्स्ट लेवल होंगे RBL Bank के अंदर। अगर हम लोग फ्यूचर बैकअप लेके चल रहे हैं तो 140 और 120 फाइनल एवरेज लेवल्स होंगे RBL Bank के अंदर। यही फाइनल है दोस्तों। अगर मार्केट के अंदर फिर से कुछ रिवर्सल होने लग गया, 22,500 लेवल फिर से इसके अंदर ब्रेक होने लगा, जो 23,800 से लेके 22,500 के मिड रेंज में बैंक निफ्टी चल रहा है, तो इसके हिसाब से इधर किधर भी ब्रेक होने लगा तो RBL Bank आपको 140 के लेवल भी देखने को मिलेगा दोस्तों। और एक बात, आरएसआई लेवल बिलो 40 जाता हुआ 20 बिलो ट्रेंड लाइन भी टच करने की कोशिश करेगा। इसीलिए आप लोगों को मैं फ्यूचर बैकअप भी बताता हूं और आगे चला तो नॉर्मल प्रॉफिट में एग्जिट होंगे, रिवर्सल जाता हुआ दिखा एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करके हम लोग डबल से ट्रिपल प्रॉफिट कमाएंगे। ये बात आप लोगों को बताता ही रहता हूं दोस्तों हर वीडियो में। और एक बात, इसके अंदर अगर स्टॉक आगे चल के महीनों में डिविडेंड भी देने लगा, हम लोगों को डिविडेंड भी मिल जाएगा। पर देखिए पैनिक होने की बात ही नहीं बन रही है अभी के लिए बैंकिंग सेक्टर में, क्योंकि जो इसके अंदर 23,100 लेवल ब्रेक हो चुका है और ये फिर से रिकवरी करने की कोशिश कर रहा है। ऑलरेडी उसके नज़दीक आर पार भी रिकवरी कर चुका है दोस्तों। इसके लिए आप सभी को बता रहा हूँ, बस पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। और एक बात बता रहा हूँ, जो भी इसके अंदर हमें कल से परसों के एक दो हफ्ते के बीच जो भी इसके अंदर ये लेवल से लेके अप ट्रेंड में रिकवरी देखने को मिली, वही रिवर्सल में रिकवरी कर रहा है दोस्तों 160 लेवल का सेम टू सेम। इससे ज़्यादा स्टॉक में कुछ नहीं होगा, आप आराम से फ्रेश एंट्री लेके चल सकते हैं RBL Bank लिमिटेड के अंदर। अगर आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए, और बन जाइए दोस्तों हाइपर ट्रेड फैमिली के मेंबर। और एक बात, आपको मेरे telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
आज का दिन है दोस्तों 16 अक्टूबर फ्राइडे 2020। RBL Bank का क्लोजिंग है 171.70 पैसा। ये जो मैं टारगेट्स निकाला हूँ मंडे मार्केट में ट्रेड करने के लिए निकाला हूँ 19 अक्टूबर 2020 मंडे के लिए। मंडे के दिन आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, आप मेरे levels and targets and stop loss Monday market में लेके चल सकते हैं। अगर आपकी एंट्री हो रही है मेरे लेवल्स के ऊपर तो आप targets and stop loss immediate लगा लीजिए। स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट हिट हो रहा है तो कितना प्रॉफिट हो रहा है, आपको खुद पता चल जाएगा। मैं फिर से बता रहा हूं दोस्तों, मंडे मार्केट में ट्रेड करने के लिए आप अभी स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए।